नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में, दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कल का ट्रेडिंग सेशन हमारे लिए कैसा रह सकता है। और जैसा कि कल यूएस फेड मीटिंग के बाद यूएस मार्केट ने लाइफ टाइम हिट किया हुआ है, खासकर डाउ जोन्स ने हिट किया है, अभी नैस्डैक अभी बाकी है, मोस्ट प्रॉब्ली वो भी आज के दिन में हिट कर सकता है। तो क्या यहाँ से कह सकते हैं कि यूएस मार्केट अब ऊपर के लेवल पे मूव करना स्टार्ट करेंगे या फिर दोबारा से प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी। अब एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, यहाँ पे देखो यूएस मार्केट ने ऑलमोस्ट अगर देखा जाए तो करीब करीब दो साल बाद आपको ये एक नया लाइफ टाइम हिट लगता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी दो साल से यूएस मार्केट ने या फिर डाउ जोन्स ने कोई रिटर्न बना के नहीं दिए थे। अब जाके ये कह सकते हैं कि ये थोड़ा सा पॉजिटिव टेरिटरी में आया है। अब जाहिर सी बात है पहली बार निकल रहा है तो हो सकता है यहाँ पे थोड़ा सा और मूवमेंट कर सकता है यहाँ पे, उसके बाद थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखोगे डे चार्ट पे आपको क्लियरली दिख रहा है ये वन वे मूवमेंट यहाँ पे ऊपर की तरफ होता हुआ दिखाई दे रहा है। ठीक है, ये आप देख सकते हो यहाँ से ये एक वन वे मूवमेंट हो रहा है। यानी इसका मतलब क्या है कि जो मार्केट है, ग्लोबल मार्केट, ग्लोबल सेंटीमेंट बिल्कुल पॉजिटिव बने हुए हैं। अब उस पॉजिटिविटी का हम कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं वो हमें समझ में आना चाहिए। अगर समझ में आता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आता है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो सबसे पहले देखो हम चलते हैं मार्केट में, अपने मार्केट में, बिकॉज ग्लोबल मार्केट कल पॉजिटिव बंद हुए, अच्छे खासे पॉजिटिव बंद हुए, तो हमने एक और गैप अप ओपनिंग देखने को हमें मिली। यानी अल्टीमेटली मार्केट कैसे चल रहा है, यहाँ से सीधा गैप अप खुला, मूवमेंट हो गया, साइडवेज गया, फिर एक गैप अप खुल के ऊपर आ गया। अब जो मतलब मार्केट के जो कह सकते हैं क्या वो जो भविष्यवाणी करते हैं या फिर जो मार्केट को सबसे अच्छी तरीके से जानते हैं, अगर उनको ये पता है कि गैप अप हो सकता है तो डेफिनेटली आप कॉल लेके जाइए। आज भी मैं कह रहा हूँ कि अगर ये गैप अप कल खुल सकता है तो आप डेफिनेटली कॉल लेके गए होंगे और हो सकता है कि कल आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट हो जाए। मैं इंट्राडे ट्रेडिंग करता हूँ तो इंट्राडे ट्रेडिंग के हिसाब से कामकाज करता हूँ। ऐसा नहीं है कि आज मार्केट गैप अप खुल गया और मैं कल जाके बोलूँगा अरे मैंने तो बोला था गैप अप खुल जाएगा, या फिर गैप डाउन हो गया मैंने तो बोला था गैप डाउन हो जाएगा। मेरा एक सिंपल सा प्रिंसिपल है, उसके हिसाब से मैं काम करने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि कल के ट्रेडिंग सेशन में क्लियरली हमने परसों हमने डिस्कस किया था कि हम थोड़ा सा नेगेटिव साइड पे काम करेंगे। नीचे 850 तक 800 तक निफ्टी आ सकता है, 800 तक आया, ऑलमोस्ट ये 770 तक आया, वहाँ से ये रिवर्स हो गया। तो हमारा जो व्यू था एक शॉर्ट का, वो हमारा यहाँ पे टारगेट देके चला गया। उसके बाद मार्केट कहाँ जा रहा है, किधर जा रहा है, इससे किसी को लेना देना नहीं है। क्योंकि अगर मैं ये सोच के बैठा रहूँ कि अब तो मैंने शॉर्ट कर दिया या फिर मैंने बाय कर लिया है तो मैं उसको बाय ही रखूँगा और मैं काटूंगा ही नहीं, जाहिर सी बात है आप एक अपॉर्चुनिटी फाइंड आउट करते हो इंट्राडे में, उसके बेसिस पे आपको प्रॉफिट और लॉस होता है। ठीक है, जैसे कि आज के केस की बात करते हैं। ठीक है, कल मैंने आपको बोला था कि ये जो एक रेजिस्टेंस लेवल है वो आपका इक्कीस हज़ार पैंतीस का है। अगर इक्कीस हज़ार पैंतीस के नीचे ये इस, या इसके आसपास कहीं खुलता है तो आप क्या कर सकते हो, एक बार इसको शॉर्ट कर सकते हो, नीचे की तरफ ये मार्केट आ सकता है। स्टॉप लॉस जाहिर सी बात है इक्कीस हज़ार पचास का होगा, क्योंकि अगर आप शॉर्ट कर रहे हो तो इसका लेवल क्या है, स्टॉप लॉस का आपका इक्कीस हज़ार पचास होगा और आप नीचे गिरने की कोशिश करोगे मार्केट को, अगर नहीं गिरता है तो आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर हो सकता है। मार्केट खुला क्या, सीधा सीधा खुला इक्कीस हज़ार सौ के ऊपर, तो जाहिर सी बात है ये जो आपका शॉर्टिंग एरिया था ये अब शॉर्टिंग एरिया नहीं बचा। अब आपको के पास एक नए लेवल्स हैं, इन नए लेवल्स के हिसाब से आपको प्राइस एक्शन देख के कामकाज करना है। तो उसके लिए मैंने आपको सिंपल सा एक तरीका सिखाया है कि जब भी मार्केट जैसा भी खुले, चाहे पॉजिटिव खुले चाहे नेगेटिव खुले, आप सिंपल सी चीज़ें दो लाइनें मार्क करना सीख जाओ, आपको अपने आप मार्केट एक डायरेक्शन बताना बता देगा। ठीक है, जैसे कि आज के केस की बात करें, यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे हम सबसे पहले वो दो लाइनें कैसे खींचते हैं, हम सबसे पहले हम अपना वन मिनट का हाई और लो मार्क करते हैं दोनों इंडेक्स में। ठीक है, अगर आप देखोगे यहाँ पे तो यहाँ पे हमने क्या किया, ये हमारा वन मिनट का हाई था निफ्टी का, ये हमारा वन मिनट का लो था। निफ्टी ने हाई को ब्रेक किया, जितना मूवमेंट हो रहा है मूवमेंट करने देते हैं, और अराउंड ये हमें पाँच मिनट का हाई मिल गया। ये छोटी सी कैंडल को अगर आप थोड़ा सा चाहो तो हटा भी सकते हो, क्योंकि बैंक निफ्टी में अगर आप देखोगे तो ये आपका पाँच मिनट का हाई बना था। ठीक है, ये आपका पाँच मिनट का हाई था, ये वन मिनट का हाई था, ये वन मिनट का लो था। मैंने आपको हमेशा एक चीज़ दिखाई है कि जो पाँच मिनट का हाई है, अगर मार्केट उसके ऊपर ट्रेड नहीं कर पा रहा है, जैसे इस केस में भी नहीं ट्रेड कर पा रहा था, तो आप इसको शॉर्ट कर सकते हो। शॉर्ट करने के बाद आपका जो टारगेट होता है वो डे लो का होता है, बट मार्केट बुलिश है तो इतनी जल्दी डे लो आ नहीं सकता, लक बाई चांस से आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता। तो जितना मोमेंटम हुआ उस मोमेंटम को डाइल्यूट कर का आप प्रॉफिट ले सकते हो। ठीक है, यानी ये जो मोमेंटम हुआ इतना, अब इतना ही टारगेट नीचे की तरफ लगा सकते हो, यानी यहाँ से ये टारगेट आप लेके चल सकते हो इतना। ठीक है, बैंक निफ्टी के केस में अब यहाँ पे शॉर्ट लिया, यहाँ पे पुट लिया, जाहिर सी बात है निफ्टी के केस में आपकी इक्कीस हज़ार सौ की पुट ली, अराउंड ग्यारह रुपये पे मिली थी, ग्यारह रुपये की मिली थी, और जैसे जैसे ये थोड़ा सा टाइम वेस्ट करने के बाद जैसे नीचे आया वो पुट ग्यारह से सीधी बाईस पहुँच गई, ऑलमोस्ट डबल हो गई थी, बट बाईस पे नहीं कटी, कटी अठारह पे, तो वहाँ पे कह सकते हैं कि एक सात पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ पे मिल गया। फिर उसके बाद मार्केट इस लेवल को रिस्पेक्ट करने लगा, यहाँ से ऊपर की तरफ जाने लगा धीरे धीरे, तो सेम लेवल पे जब आया तो यहाँ से कॉल ले ली इक्कीस हज़ार दो सौ की, छः रुपये पे ली थी, और जब इसने हाई हिट किया तो उस टाइम वो बीस रुपये पहुँच गई थी, तो करीब करीब चौदह रुपये का वहाँ पे प्रॉफिट हुआ है। यानी यहाँ पे क्या है, एक शॉर्ट की पोजीशन हो गई, यहाँ पे एक आपकी बाई की पोजीशन हो गई। ये चीज़ें मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि इनके क्या है, आप जब लेवल्स देखोगे जाके तब आपको समझ में आ जाएगा। इस लेवल पे जब ये निफ्टी आया था तब वो साढ़े पाँच छः रुपये की कॉल चल रही थी इक्कीस हज़ार दो सौ की, ठीक है ना। और जब इसने हाई बनाया था तो वो कॉल पच्चीस रुपये तक गई थी, आप लेवल पे चेक कर लीजिएगा जाके, ठीक है। तो इंट्राडे ट्रेडिंग और पोजिशनल ट्रेडिंग दोनों में बहुत अंतर होता है। पोजिशनल ट्रेडिंग का मतलब ये है कि आप एक स्पेसिफाइड स्टॉप लॉस डिसाइड करते हो। जैसे इस केस में ये पूरा जो बुल रन चल रहा है, इस पूरे बुल रन में अगर किसी को लॉन्ग रहना है तो उसका स्टॉप लॉस ये होना चाहिए, ठीक है, बीस हज़ार पाँच सौ का। अब इसको ट्रेल करके वो चाहे तो यहाँ पे भी ला सकता है, बट जब तक ये स्टॉप लॉस ट्रिगर नहीं हो रहा तब तक उसको लॉन्ग में ही रहना है। सिंपल सी चीज़ ये है। ये पोजिशनल व्यू है, इंट्राडे व्यू नहीं है, क्योंकि इंट्राडे व्यू के हिसाब से आप ऑप्शन बाय कर रहे हो। आप ऑप्शन बाय कर रहे हो, अगर आप थोड़ी देर भी रखोगे पाँच का पच्चीस जाएगा, पच्चीस के बाद वो ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है ना, तो आपको लॉस हो जाएगा। तो इंट्राडे व्यू आपका कितनी देर के लिए होता है, पाँच मिनट दस मिनट। अब उसमें आप पुट बाय करो, कॉल बाय करो, अकॉर्डिंग टू योर सेल्फ कुछ भी करो, उससे ओवरऑल ट्रेंड का कोई लेना देना होता ही नहीं है। आपको सिंपल समझ में आना चाहिए कि मुझे कहाँ पे प्रॉफिट मिल सकता है और अगर मेरे को प्रॉफिट नहीं मिलता तो कितना स्टॉप लॉस मेरा जा सकता है, वो चीज़ इंपॉर्टेंट होनी चाहिए। तो इसके बेसिस पे मैं एनालिसिस करता हूँ, ना कि मैं ओवरऑल किसी का माइंडसेट चेंज करने के लिए एनालिसिस करता हूँ कि आप पुट ही लेते रहो या फिर कॉल ही लेते रहो, वो नहीं है। इंट्राडे में बिहेवियर कैसा हो सकता है मार्केट का, उसके हिसाब से मैं प्लान करता हूँ यहाँ पे, वो चीज़ है। अब यहाँ पे इस मोमेंटम के बाद कॉल लेना जाहिर सी बात है थोड़ा सा मुश्किल है। लेट देम मार्केट डाइल्यूट हो जाए थोड़ा सा, उसके बाद आप कॉल लोगे तो आपको प्रॉफिट मिलने के चांसेस हैं, क्योंकि ये मोमेंटम हुआ, इसमें आपने अगर पैसे बना लिए तो बहुत अच्छी बात है। कहीं अगर आपने टॉप पे कॉल में एंटर कर ली तो वो कॉल पूरी डाइल्यूट हो जाएगी। यहाँ पे जो इक्कीस हज़ार एक सौ पचास की कॉल ऑलमोस्ट पचास रुपये चली गई थी, पचास रुपये से वो डाइल्यूट होकर दोबारा से पंद्रह रुपये आ गई थी, पंद्रह से वो दोबारा से साठ रुपये चली गई थी, ठीक है ना। बट इतना मोमेंटम कैप्चर करना, इसके लिए बहुत हिम्मत चाहिए होती है, इसीलिए ऑप्शन ट्रेडिंग में ज़्यादातर लोग लॉस करते हैं, रीज़न यही है, ठीक है ना। क्योंकि यहाँ पे क्या है, पेशेंस का गेम है और समझदारी का गेम है। ऐसा नहीं है कि कोई कुछ भी सोच के बैठा रहता है। जैसे कि यहाँ पे जैसे मैंने हमेशा बोला है, अगर मैं जाता हूँ यहाँ पे, ठीक है, यूट्यूब पे चलते हैं क्योंकि अच्छा लगता है, ठीक है। ये कल का वीडियो था, ठीक है, ये कल का वीडियो था, इसके कमेंट सेक्शन में चलते हैं, ठीक है ना, क्योंकि मैं कमेंट्स नॉर्मली सारे पढ़ लेता हूँ लगभग लगभग, ताकि पता चलता रहता है कि क्या हो रहा है।
एक बात मैं कहना।
जैसे देखो आ, विशाल सिंह भाई, बुलिश मार्केट में आप पुट दिलवा रहे हो, please change your mindset. Put नहीं दिलवा रहा हूँ मैं, कोई पोजिशनल पुट नहीं दिलवा रहा हूँ कि आप पोजिशनल पुट लेके बैठ जाओ, मैंने ये नहीं बोला है। इंट्राडे के बिहाफ पे मार्केट कहाँ खुल रहा है, कैसे खुल रहा है, उस टाइम क्या रिएक्शन हो सकता है, उसके बेसिस पे मैंने ये चीज़ बताई है कि आप यहाँ पे अगर मार्केट खुलता है तो पुट ले सकते हो, इस लेवल पे खुलता है तो कॉल ले सकते हो, वो चीज़ है, है होती है। तो यहाँ पे कोई ऐसा कन्फ्यूज़न है, क्योंकि उन्नीस आठ सौ पचास जब ब्रेक हो गया था उसके बाद ही मैंने बोल दिया था कि ब्रेकआउट हो गया है, अब आप पुट साइड पे नहीं कॉल साइड पे काम कर सकते हो, but intraday point of view अलग होता है। ये चीज़ अगर आपको समझ में आती है विशाल जी तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप भगवान हो इस मार्केट के। आप बाईस हज़ार की भी कॉल लेके बैठ जाओ, पचास हज़ार की बैंक निफ्टी में कॉल लेके बैठ जाओ और आपको प्रॉफिट मिल जाएगा, डेफिनेटली अच्छी बात है। उसके बाद देखो ये, ये तो भगवान रहे, उसके बाद इनके दूसरे भगवान माय डियर, ये सब एफ आई आई ऑपरेटर से मिले होते हैं ताकि हम रिटेलर को लूट के लूटने का फंडा बना सकते हैं। ये सब बकवास बोलते हैं। हाँ ठीक है, बकवास बोलते हैं तो आप मत देखो ना। सबसे अच्छी चीज़ है एफ आई आई से मिले होते हैं भाई, एफ आई आई से मिले होते हैं, फिर साहब डी आई आई से मिले होते हैं। तो ये सब क्या है, ये सब इलॉजिकल बातें हैं, क्योंकि मार्केट रैंडम प्लेस है, कोई बाय कर रहा है कोई सेल कर रहा है, तभी मार्केट चल रहा है। आपको मार्केट समझ में आता है, आपको प्रॉफिट आता है, आप खुश होते हो। जब मार्केट आपको लॉस देता है तो आप बहुत ज़्यादा सेंटी हो जाते हो, बहुत ज़्यादा दुख में पहुँच जाते हो। क्यों? क्योंकि यही मार्केट का गेम है कि आप अपने लॉस और प्रॉफिट में कैसे रिएक्ट करते हो, उसी चीज़ पे ही मार्केट आपको डिफाइन करता है कि आप आगे आने वाले कितने दिनों तक मार्केट में टिके रहोगे, ठीक है ना। और रही बात, कुछ लोग बोलते हैं कि भाई वीडियो से, अ, क्या कहते हैं, अ, यहाँ से पैसे कमाए जाते हैं। यू कितने व्यूज़ थे? 880 व्यू थे। यूट्यूब पे डाल दीजिएगा 880 व्यूज़ के कितने रुपए मिलते हैं, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे सिर्फ ये वीडियो इसलिए बनाया जा रहा है ताकि जो लोग मेरे को पिछले 3-4 साल से फॉलो कर रहे हैं, सिर्फ उन्हीं के लिए मैं यहाँ पे वीडियो बनाता हूँ। नए लोगों के लिए तो मैं बिल्कुल वीडियो नहीं बनाता हूँ। अगर नए लोगों के लिए आपको वीडियो देखना है या समझना है तो आप जाइए यहाँ पे, जैसे पावर ऑफ स्टॉक, इनको फॉलो कर सकते हो। यहाँ पे एनालिसिस बहुत अच्छी मिलती है, इनके हिसाब से आप काम भी कर सकते हो। तो बहुत चीज़ है अल्टीमेटली। फिर आप इनके यहाँ पे जाके अपना अकाउंट भी ओपन करा सकते हो, जहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेडिंग वो ट्रेनिंग भी देते हैं। जहाँ पे एक एफिलिएट लिंक है और वहाँ पे एक फायर्स का अकाउंट है, वहाँ पे जाके खोल लीजिए, दुनिया भर की ब्रोकरेज दीजिएगा, अपने आप आपको पता चल जाएगा कि आप क्या सीखने को मिला क्या नहीं मिला। तो अल्टीमेटली क्या है, मार्केट एक रैंडम प्लेस है, कोई ना कोई मार्केट से कुछ ना कुछ सीख के आपको बताता है, ठीक है। अगर आपको वो समझ में आता है आप फॉलो करो, नहीं समझ में आता है अगले दिन से देखना बंद कर दो। अब ये विशाल जी यहाँ पे आके बोलते तो हैं भाई, इनके मैं इतने कमेंट दिखा दूँगा जो रेगुलर वीडियोस पे रहते हैं, सिर्फ ये यही बोलने आते हैं कि भाई मार्केट बुलिश है या आप पुट दिला रहे हो या फिर आप कॉल दिला रहे हो, लेकिन अल्टीमेटली ये आके देखते मेरा ही वीडियो है। क्यों? क्योंकि इनको वो चीज़ समझ में आती है, जो कंसेप्ट मैंने बताया है वो समझ में आता है, इसीलिए ये बार बार देखने आते हैं। वरना किसी के पास इतना टाइम है ही नहीं कि भैया मैं किसी के वीडियो पे जाके क्यों कमेंट करूँ या फिर मैं उनको क्यों बताऊँ कि आप यहाँ पे गलत हो या यहाँ पे सही हो। अगर आप सही हो, अगर आपकी एनालिसिस बिल्कुल सही है तो आपको दूसरे के पास जाने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है ना। दूसरे के पास आप जब जाते हो जब आपकी एनालिसिस गलत होती है या फिर आप मार्केट में मल्टीपल टाइम गलत हो रहे हो, तब आपको प्रॉब्लम आती है। यही रीज़न है कि ज़्यादातर लोग क्या है ट्रेडिंग में फेल होते हैं। क्यों? क्योंकि वो ऑलवेज नेगेटिव चीज़ें फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहे होते हैं, पॉजिटिव चीज़ें नहीं करते हैं।
इसीलिए उनको हमेशा प्रॉब्लम आती है ट्रेडिंग करने में, ठीक है ना। अब कल फ्राइडे है, जाहिर सी बात है कल वीक का आखिरी ट्रेडिंग सेशन है, सेंसेक्स की एक्सपायरी होगी, निफ्टी ऑलरेडी एक गैप अप के बाद कह सकते हैं साइडवेज जा चुका है, तो देखते हैं फॉलोअप में गैप अप एक और खुल गया तो अलग बात है। सेम फंडा यहाँ पे हम फॉलो करेंगे, अगर मार्केट हाई को ब्रेक करेगा तो हम शॉर्ट की पोजीशन लेंगे, मार्केट लो को ब्रेक करके ऊपर जाने की कोशिश करेगा तो कॉल को बाय करेंगे। ये मेरा प्रिंसिपल है, इससे मेरे को मार्केट की कोई भी ट्रेंड से मेरे को कुछ लेना देना नहीं होता। मार्केट का बियरिश ट्रेंड है या बुलिश ट्रेंड है, मुझे उससे कुछ लेना देना नहीं है। मैं इंट्राडे ट्रेड करने आया हूँ, मुझे इंट्राडे का एक पर्टिकुलर मोमेंटम चाहिए, जो मोमेंट अगर आ जाता है मेरा काम बन जाता है, बस मेरे को ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत है ही नहीं, ठीक है ना। अब यहाँ पे आप देख सकते हो, मान लो मार्केट बुलिश था, ये एक मोमेंटम हुआ, उसके बाद क्या हुआ, मार्केट पूरा साइडवेज चला गया। अब इसमें मान लो किसी ने ये सोच के कॉल लेके बैठा रहा होगा end of the day market भाग जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। अल्टीमेटली क्या हुआ, यहाँ पे जो प्रीमियम जंप किए होंगे ना, सारा प्राइस पूरा डाइल्यूट होके end of the day almost जहाँ खुला होगा वहीं बंद हो गया होगा। क्यों? क्योंकि आपने क्या है यहाँ पे होप जनरेट कर ली कि ये ऊपर चला जाएगा। इसीलिए बाइंग और सेलिंग एक शॉर्ट टर्म व्यू है इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए। इंट्राडे में एक बंदा बाय भी करता है, सेल भी करता है, कुछ भी नहीं करता है। तो ये सारे जो रूल्स होते हैं ये अप्लाई होते हैं, ठीक है ना। तो पॉइंट ये समझिए कि अगर आपको एनालिसिस समझ में आती है तो आप इसको देखो, नहीं समझ में आती है तो अवॉइड कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं शॉर्ट में हूँ, मैं अभी भी शॉर्ट में हूँ, लो खरीद लो पुट। भाई भाई आप अपना व्यू भी तो देखोगे ना कि मैं क्यों पुट खरीदवा रहा हूँ या क्या रीज़न है पुट खरीदने का। सिंपल सी चीज़ है, वो रीज़न अगर आपको समझ में आता है तो आप ख़रीदो, नहीं तो मत ख़रीदो। भाई मेरे कहने से थोड़ी नहीं, मैं अगर बोलूँगा ऊपर कॉल ले लो, बाईस हज़ार की कॉल ले लो, इक्कीस हज़ार पाँच सौ की कॉल ले लो, तो क्या आप कॉल ले लोगे? नहीं, क्योंकि इंट्राडे व्यू के हिसाब से मार्केट अलग तरीके से रिएक्ट करता है, पोजिशनल व्यू के हिसाब से अलग है। अब पोजिशनल जिसको यहाँ पे मान लो पोजिशनली किसी को काम करना है तो जाहिर सी बात है बीस हज़ार आठ सौ के स्टॉप लॉस क्लोजिंग बेसिस पे लेके चले, लॉन्ग पे बैठा रहे। अब लॉन्ग आप ऑप्शन के थ्रू कर रहे हो, फ्यूचर के थ्रू कर रहे हो, ये आपका पॉइंट है, ठीक है ना। तो इतना आपको यहाँ पे क्लियरली समझ में आ गया होगा। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।